नमस्कार, स्वागत है हमारे इस कारकरम में आप सभी का, मैं हूँ संजय शर्मा, हम अध्यात्मिक्ता की बातें तो सुनते हैं, काफी कुछ जानते भी हैं, समझते भी हैं, और संसारिक्ता को किस तरह से इसके साथ जोड़ा जाए, इसको लेकर उहा पोव में नजल आते हैं, हमारे साथ spiritual master हैं, अध्यात्मिक गुरु कह लीजिए, अभी heartfulness संस्था के ये world master है, world leader है कह लीजिए, और उनके साथ हम बैठे हुए हैं, श्री कमलेश पटेल जी, तो कमलेश पटेल जी आपका बहुत वह स्वागत है, IBC 24 पर, सबसे पहले तो लोग यही जानना चाहते हैं कि ध्यान करें तो कैसे करें, जो लोग सुनते हैं ध्यान का नाम, जानते कुछ नहीं है, तो वो जानना चाहते हैं कि कैसे ध्यान करना चाहिए, किस तरह का ध्यान करना चाहिए, क्या किसी भगवान का, क्या किसी चीतर का ध्या करना चाहिए कैसे होता है ध्यान थोड़ा सा समझाएंगे ध्यान कैसे करें और ध्यान किस चीज़ पर करें क्यों करें तो मैं एक चीज आपको बताऊंगा कि सबको सुखी रहना है आनंदित रहना है कि सुख और बेचेनी दोनों साथ में नहीं रहते हैं जब बेचेन होता है दिल तब सुख को पासकोगे नहीं हो सकेगा और यह जो मन की हालत है जहां रेस्लेसनेस को निकालके बेचेनी को निकालके एक तरह की एक अगरता पर हम पहुंचें वो मनन के सिवा नहीं हो सकता है मन को मनन करने के बहुत जरूरी है जरूरियात है और यह मनन कैसे करें जब तक हमारा माइंड फोकस नहों हो और फोकस माइंड कब हो सकेगा जब हम ध्यान करेंगे तब जोइन दो डॉट्स हापिनेज का रूट ध्यान में है कैसे करें किस पे करें ध्यान करने के लिए सही गुरू की जरूरत है कि जब भी अच्छा गुरू मिलेगा सही गुरू मिलेगा आपके दिल को सांती मिलेगी आप ध्यान करो या ना करो उनकी पहलों में जब बैटो गया आप तो उनका असर पड़ेगा ही दूसरा चीज वो जब बताए कि ध्यान करना है तो वो उनमें इतनी कैपैसिटी होनी चाहिए कि टाड़ा हुंती के वज़े से वो हमें अपने चेतना के अलग-अलग स्तर पे ले जाए और हर स्तर का अनुबोग करा है तो यहां हार्टफलनेस में हम वही करते हैं मेरा रोल क्या है अज़ अभ्यासी अज़ फॉलोवर अज़ सीकर अज़ शिश्य को क्या करना चाहिए बस इतना ही आँक बंद करो और ख प्रात्नम ही होके इतना बताना है कि मुझे आपका अनुबोग करना है बस दूसरी बात कि जब यह गुरू जी हमारे हैं हो हम वह ट्रांस्मिट करते हैं यह प्राना होती योगिक ट्रांस्मिशन आप अपने घर पे हो आपको यह दिया भी चाहिए अभी भी जब हम यू- बैठो आख बंद करके और सिर्फ इतना सोचो कि मेरे रिदे में इस लिए प्राकास मौजुद है मैं यहां से आपको ट्रांस्मिट करूंगा जब यह बात सुनो आज नहीं तो कल प्रात्ना इश्वर से करो हम आपको यूगिक ट्रांस्मिशन देंगे ब्राणा होती कप स् सकते हैं लेकिन जरूरी है प्रसिक सकते हैं जो हमें सिखा सके हैं इनिसियेशन करना दिक्षा लेना जरूरी है यह तो मैंने एक बार के लिए टेस्ट के लिए बताया है तो आपके शुरतागर्ण को बड़ी ऑपरचिनिटीज है कि आज वेनेवर दे चाहें कि जब भी चा है और इतनी इश्वर से प्राइब ना करने ही कि मुझे प्राणा होती का अनुबव हार्ट पूलनेस का अनुब करना चाहिए करना है और जब अनुबव होगा तभी विश्वास होगा जब विश्वास होगा तभी अपना फेथ डेवलप होएगा फेथ होएगा तभी प्र अभी जो है यूथ जो है खासकर हमारा भारत वर्ष में तो बहुत ज्यादा यूआ वर्ग जो है बहुत चीजों में उल्जा है वो कभी अलकोहल भी कर लेता है कभी और बाकी मीट वगेरा तो समाज में है लोगों के मन में शंकर रहती है कि यह चीजे क्या इस टो कभी कभी है एडवाइस देते हैं कि जब आप यह दवा ले रहे हैं तो यह खाना चाहिए यह खाना नहीं चाहिए तो लोग कहते हैं यह सबस्तितanga दोταइंस के साथ फायदा ही नहीं है जब हम ध्यान में होते हैं समाध्य वूस्त होने की कोशिश करते हैं तब हमारे च कि और चलना लगती है एक्दम सुद्ध हो जाती है जब आलकॉल लेते हैं या कोई ड्रग लेते हैं तो उससे उसका परिणाम बदल जाता है तो हम कहते हैं जब तक पिना पीओ खाना एक खाओ लेकिन ध्यान करो ध्यान से देखो आपको क्या बना देता है अगर ध्यान रोज करेंगे ध्यान को पता है कि किस से क्या कराना है वो चीजें अपने आप घट जाएंगी यह आप कह रहे हैं अच्छा आज यह इस्तिती है कि लोग ध्यान की बात खूप करते हैं ध्यान की बातें बहुत सुनते हैं आपस में डिसकस भी करते हैं लेकिन ऐस लगता ने कि यह थोड़े प्रेफुल है या प्रेम पूर्ण है आप उसको किस तरह से देखते हैं कि क्या करना चाहिए उनको क्यों बैठ भी सके रोज ध्यान कर सके वो तो अपनी अपनी चेस्टा पर आदारित है और जैसे जैसे वो डेवलोप होते हैं जैसे जैसे उनका परीवर्ट अंतरिक परीवर्ट नएगा वह बाहर दिखाई देगा देरे देरे उनकी बेहीयर में उनकी सोच में उनकी एक्षिंस में यह न तो यह बहुत प्रोसेस हैं हमें पता नहीं कौन कौन से स्थर्पे हैं लेकिन एक बार हमने नेरई कर लिया चलो क्या पड़ता है काफी तनाओं में रहता है आज कल तो यह तनाओं मुक्ति के लिए meditation और आध्यात्मिक्ता के लिए meditation इसको किस तरह से आप देखते हैं क्योंकि आज कल दोनों चल रहा है मैं तो आपको याद कर रहा हूँगा 1899 या 1897 स्वामी विवेकनन को यह प्रस्ट पुछा गया था कि भारत देश का उद्धार के लिए आज यात्मिक्ता की कितनी ज़रूरत है उन्होंने बताया मेरे देश के लोगों के लिए एक रोटी की ज़रूरत है इस्वर की ज़रूरत है आज के युवां भी कुछ चाहते हैं वो भी आध्यत मिक्ता चाहते हैं असा नहीं है कि वह नहीं चाहते हैं उनको भी अंदर के अंदर होके खुद ही को बुल हाना है लेकिन जब वह नहीं मिलता है तो ड्रक्स में चले जाते आलकॉल में चला जाते हैं वह भी बुला देता है बड़ तो टेंपररी चीज है वो दुसरे कराब रस्ते बेकार रस्ते पर चला देता है जब उनकी नेसेसिटीज उनकी जरूरियात फुल्फिल हो जाए वो बेका आमीन चिंतित है चिंतित इसलिए है यह नौकरी नहीं है न घर में भी परिशान है लोग तो जल्दी साधी कर लें लेकिन जब तक इंकम नहीं होए साधी कर भूए गरमादा भी चिंतित है उनकी चिता की वज़े से यह भी चिंतित है तो बहुत अब दैम देर इने ट्रमेंड़स प्रेशर तो ऐसे समय पे इस्वर की उनको जरूरत यह सुल्जाओ पहले एक करना है रिलेक्स होए लेकिन रिलेक्स कब होएगा आपके पास टैंसले नौकरी नहीं आप ध्यान कैसे करोगे तो उसके लिए पहले कैपैसिटी लानिया नौकरी चाहिए पहले पढ़ाई करो दिल से पढ़ाई करो कुछ बनो जब हम कुछ बनते हैं तो सामने से लोग पुछने आएंगे आप हमारे लिए करोगे वेन्वी यार दे बेस्ट तो लोग हमारे पीछे पुड़ेंगे अचा एक चीज है कि आज जिस तरह का महौल है हमारा पूरा सिस्टम आर्थिक उस पे केंद्रित हो गया है पूरा सिस्टम में पैसाधन प्रमुक हो गया है ऐसी इस्थिति में जब परिवारों में लोग रहते हैं उनके पास अपनी बहुत ज़रुते हैं उनको अपना परि करेंगे किस समय उन लोगों को अगर ध्यान करना है तो कैसे एक टाइम निकालें दूसरा अगर करना है तो कौन सा समय आप बहतर समझते हैं तुम आज का ये प्रस्णन नहीं है वहारी smile को सब के gazet किया है a roaring business even now going on in new york city जब मैं काम करता था business and multiple businesses at the same time running सुबह तो कुई अपने बिस्निस पाने वाला नहीं है आप क्यों चिंदा करते हैं वो समय वो समय ध्यान कर लो हाँ यहाँ पे अपने देश में सब में अज्ञानों का बिजनिस कब सुरूओ यह तस बजे किरा भजे वहा है नुब बजे शुरू हो जाता है की लुग चुरू हो जाता है तो हमें अज़ेस्ट करना पड़ता है कि दुकान पे या इंडेस्ट विए में आट बजे पहुंचना है तो साथ बजे घर से निकलना पुरे दिन का प्लान अपने दिमाग में आ जाता है ठीक है लास्ट मॉमेंट पर हम कुछ छोड़ते नहीं है जब ध्यान करते हैं तो पूरे दिन का प्लान हमारे दिमाग में आ जाता है क्या नहीं करना है वो एकदम हमारे दिल को लपक जाता है तो जो नहीं करना है उसके उसमें हम टाइम बरबाद नहीं करते हैं तो टाइम बहुत बच जाता है और ध्यान करने के बाद तुर्ट उठना नहीं है लेकि स्प्रिंग यू गेट अफ इंड रन एज़िव एक काम हो गए और भागना है लोग पूजा कैसे करते हैं दिया जलाया अगर बती जलाई हम नमस्वाए हम नमस्वाए करके भागते हैं बाद में भगवान को उठा दिया भगवान कुछ कहना भी चाहता है तो सुनने करने के बाए उसको हमारे साथ गंजुस आदमीं कािसा कमाता है और चुपा धेता है तो वैसे ही जो जमांतृक से जब आधियात्मिक्ता हमारे अंडर बेहती है वहई भे इसकुश ना है कंजोस के तरह पकड़े रखना है वांची क्रूप से यह वही जो कबीर ने कहा हीरा पायो गांट कठी आयो बहुत बढ़ी है आपने बता है और उसको पकड़के है दिट करें मेंटल जो हालत है हाथयात्मी हालत उसको पकड़े हुए जॉस पे जाए बिजनिस में जाये कि आ हमें भी असर होएगा काम में भी बर्कत आएगी सी अपना है कि अपने दिल को पवित्र रखो इतना पवित्र रखो कि खुद इश्वर आ जाए हमें स्वर्ग जाने की जुरूत नहीं पड़ेगी कुछ स्वर्ग अपने रिदे में आ जाएगा जब हमारा दिल पवित्र हो जब मुझे अंदर से बता चले कि यह करना है यह नहीं करना है और यह बहान कब आएगा जब हम ध्यान करेंगे तब ही आएगा हमें सब बागते रोगे कुछ पता ही नहीं चलेगा कि में जी क्या करना है क्या नहीं करना है लास्ट मिनिट अउनली विए डिसाइडिंग तिंग्स द्यान में पहले से नहीं होते हैं इसलिए इस सब प्रॉब्लम हो जाते हैं आपके अध्यात्मिक्ता, संसारिक्ता, परिवार, लोग इस सब के बीच तालमेल को लेके सवाल उड़ता है पहले तो हम देखेंगे का अध्यात्मिक्ता और बहुत एक जिवन कैसे बैलेंस किया जाए इंटिग्रेट करना है, एक विद अलान ये जब हम बिजनिस करते हैं या नौकरी पे जाते हैं और मन में इस वर की याद में रहते हैं वो काम में हरकत तो नहीं करीगा तो यदि हम अपने काम में भी लगाए रखें वो आसान से हो जाता है कई बार लगता है कि यह नहीं होगा दो काम साथ में काम भी करना है और अंदर इस वर की याद रखनी है यह तकलिप जैसा लगता है यह लगता है लिकिन दोस्तों के जाद अब्यासे तो अपना कॉंशिस्यास जो माइंड है अगसमिन है वे यह नै Cantonese कौशियों सभी और कश्सम्श पने होरे निधीक तaro balance कुछ आ युवा मैं करता हूं कि युवा जब ठीक से टू ठीक्स को अपनावे जो एडिक्शन है एफ फोन का और कॉम्पीटर का उसको कम कर दे हैं हम नहीं कहते हैं कि फोन यूज मत करो यह बड़ा एडिक्शन हो गया है और दुसरा सही टाइम पर सोना आठ नौ बजे दस जल्दी सो जाओ तो यह जो सरकेडियल रिदम है इपने सूर्ये चंद्रे का जो रिदम है सुर्ये सो जाता है तो हम उसके बाद थोड़े समय के बाद सोने में अच्छा है क्योंकि हमारे निरोलोजिकल सिस्टम है फिजिलोजिकल इस पार उनकी वज़ह से इफ्एक्ट होत है चलता है एक बज़े तक दो बज़े तक नहीं जाब सोएगा तो चलेगा लेकिन जब थोड़े थोड़े उमर बढ़ेगी तब असल पड़ेगा लेकिन युवां में हमने इतना अब्यूज किया है बॉड़ी को बाद में उसका प्रेड़ा मुगट नहीं पड़ेगा और य समाज यह मानता है कि संसारिकता अलग बात है बहुत इकता और अध्यात्मिकता अलग बात है लोग यह मानते हैं कि अध्यात्मिक होना है तो ठीक है एक एच के बाद शायद साथ साल पचास साल के बाद वो सोचते हैं कि इस तरफ जाना चाहिए जब तक यंग हैं पचास सा के बाद या रिटायर्मेंट के बाद में ध्यान करूंगा नहीं हो पाएगा पुड़े होगे जब आदा गंटा पौड़े गंटा एक गंटा जब बैठना है कैसे बैठोगे आप सो नहीं पाती हो बैठोगे कैसे तब तो नीद भी नहीं आएगी और आप पहले पुछ रहे है तेकिए है रिलिजिन धर्म Mehrण आध्यार्द मिक्ता में फर्क क्या है हां जमין आस्मान का फर्क है धर्म हमें सिखाता है का इश्वर है हां अध्यात पिकता इश्वर का अनुभर कराता है तो बहुत बड़ा परक हो गया लोग कहते मानते हैं आप क्यों मानती है नानी ठोड़ी तो बता हो मेरी माने करता वो भूलेगी, यह अब अन्यbon सास्तों में पढ़ ए है लेकिन आप उनको insist कर लेगा आप क्या कहते हो मैं आपने उनुभाव किया है नहीं किया है नहीं जी है तो जो लोग कहते में नहीं मानता हूं उठाउ हुट होंने सघ्थ हो बात यह जानता कि इस वर है यह या इसवर नहीं है वो लेकिन जब उनका अनुबह हो जाए तो बाद में सब सवाल खत्म हो जाएंगे हम जो मानते हैं कि यह है यह मानने में एक बड़ा जोसा जाता है जब उनका अनुबह होता है तो मानने से सुपरफिशल है खोज क्यों करेंगे तो मानना है तब ही मानना है जब उनका अहसास हो जाए वह क्या आनंद की तरह पाया जाता है जैसा कि का ऐसा कहा भी जाता है कुछ लोग सोच सकते हैं कि शायद कोई मूर्ति वा मिलेगी लेकिन बिसिकली क्या है सिर्फ आना आखों से बज्चों को दिखाना पड़ता है कि देख़ए वह hain अंकों से देखना है लेकिन अपनी नतरिक आंखों से अपने दिल से तो हमें अनत को ही देखना है ली रहा कर को ही देखना है यादे क्या कर अब फिक्स हो गए तो हमने फिक्स के लिए कि कर यहित अधर्म के द्वारा बताया गया भगवान वो तो इशारा है कि ये भगवान हो सकते हैं ये सिंबॉल है जिसमें भगवान है सब जगार वह कहते हैं कियो निए है जब इस्पिरिच्वेटिके ध्यान की अध्यात्मिक्ता की बाते होती है तो बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ें सुनी हुई है जिसमें चक्राइस की बात होती है सहस्त्रार और कुंडिलीनी शक्ति यह वह आम आदमे के लिए इनकी जोरत है क्या और आजमी को ध्यान में जाना है तनाव मुप्त होना है आनन से रहना है इसके लिए क्या मंत्रा आप देंगे रिधे पर दियान करो प्रानुति का यूज करो और यह सब ध्यान जो हम सिखा रहे हैं इस फ्री है मुफ्त में है हमारे गुरुजी कहते ही ब्रह्म विद्या हमें मार और हम इस चीज़ को भी मुफ्त में बाटना चाहते हैं सवाल किया जा सकता है कि हमारे संस्कृति भार्तिय संस्कृति आथियत मिक्तर को बेचने देगी नहीं नहीं उसको इसके लिए कुछ ट्रांजेक्शन बिजनिस नहीं हो सकता है लेकिन आजकर लोग यह क्रिया करवा और हमारे पास यह एपस भी है उन एपस है जो लोग जानते हैं कैसे यूज करना है एपस को आपको जब भी ध्यान करना है उसको यूज करो आपको परस्नली कोई ट्रेनर की जरूरते कैसे ध्यान किया जाए हमारी साइट से हार्ट पूलनेस डॉट ओ और जी नहीं तो यूज करो वहां पर सब कुछ मिल जाएगा इंफोर्मेशन आपको कि अपनी सहर में प्रसिक सक है की नहीं आस्रम है की नहीं मेरिटेशन सेंटर क्योंकि हमारे दुनिया में अपनी इंडिया में तो ठीक है लेकिन फूरे दुनिया में भी है और मुस्ट एलेवन थाउजन तो यह थे कमलेश पटेल जी जो हाट फुलनेस संस्था के जो है अभी वर्ल लेवल पे लीडर हैं और इन्होंने बता दिया साफ साफ गहरे परशनों के भी जवाब दे दिये हैं अगर आप पहले से साधक हैं तो उसमें भी मारत दर्शन आपको मिला है आप पहली बार जूड़ रहे हैं और ध्यान को सीखना चाहते हैं उसके लिए भी उन्होंने जानकारी दी है और अधिक जानकारी चाहिए तो आसपास किसी भी जगे पर आप अपने इनके ध्यान केंद को ढूंड सकते हैं ध्यान करना जरूरी है ताकि तनाव मुक्त हो सके और तनाव मुक्त रहेंगे तो शायद आनंद आएगा इस कारकरम में बस इतना ही धन्यवाद